हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं सोशल साइंस यानी सामाजिक विज्ञान, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पे हम हर एक विषय पे जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर एक पहलू पे प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। भारत को एकता के सूत्र में पिरोने के लिए बहुत से ऑर्गेनाइजेशन जो थे बने, लेकिन देखा जाए जो आज़ादी के समय से ही भारत के लिए अग्रसर है वो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो थी अत्यंत महत्वपूर्ण थी और इसका जो स्थापना हुआ था 1885 में की गई थी। और ये भारत के आज़ादी में वो सारे महत्वपूर्ण लीडर्स हमें दिए जो भारत को एक सूत्र में बांधने के लिए पर्याप्त थे। कहते हैं इसके ग्रुपों में ऐसे ऐसे सदस्य थे जिन्होंने भारत को जो है आज़ादी कराने के लिए अपनी बलिदान को सुनिश्चित किया। और ये सब इसलिए हुआ क्योंकि हमारे देश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई और इसका श्रेय दिया जाए स्थापना करने का तो कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में एलन ऑक्टावियस ह्यूम द्वारा की गई थी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है जिन्होंने ये स्थापना किया 1885 में एलन ऑक्टावियस ह्यूम द्वारा की गई। और ह्यूम एक सेवानिवृत्त सिविल सेवा अधिकारी थे, यानी रिटायर्ड सिविल सेवा अधिकारी थे। उसने भारतीयों में राजनीतिक सगर्भता को बढ़ा बढ़ते देखा और वो इस एक सुरक्षित संवैधानिक जो है स्वरूप देना चाहते थे ताकि उनका असंतोष भारत में अंग्रेजी शासन के विरुद्ध सार्वजनिक क्रोध के रूप में विकसित न हो सके। इसलिए उन्होंने अठारह सौ पचासी में राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किया। और इस योजना में उन्हें वायसराय लॉर्ड डफरिन एवं प्रसिद्ध भारतीयों में एक समूह की मदद मिली। यानी देखा जाए तो उस समय वायसराय लॉर्ड डफरिन ने बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के अंतर्गत, और बहुत से भारतीय समुदाय के लोग ने भी इसमें महत्वपूर्ण अपना योगदान दिया। कलकत्ता के व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके पहले अध्यक्ष चुने गए, यानी व्योमेश व्योमेश चंद्र चटर्जी बनर्जी को पहले जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। इसकी स्थापना एलन ऑक्टावियस ह्यूम ने किया था और राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहला सदस्य जो थे, पहला अध्यक्ष जो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी जो कि कलकत्ता के रहने वाले थे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस राजनीतिक रूप से सजग भारतीयों का उनकी बेहतरीन के लिए काम करने के लिए राष्ट्रीय संगठन स्थापित करने के लिए काम करने हेतु विचार रखते थे, यानी भारत के लिए कार्य करने के लिए सदैव अग्रसर थे। इनके नेताओं का ब्रिटिश सरकार और उसके न्याय में पूरा विश्वास था कि एक न एक दिन जो है भारतों के लिए, भारत के लिए न्याय जरूर होगी। वो मानते थे कि यदि वो सरकार के सामने तर्कपूर्ण ढंग से शिकायत रखेंगे तो अंग्रेज निश्चित रूप से उनमें सुधार करेंगे। इन उदार नेताओं ने सबसे प्रसिद्ध फिरोज शाह मेहता थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, दादा भाई नौरोजी थे, राम बिहारी बोस थे, बदरुद्दीन तैयबजी थे इत्यादि बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। और अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बहुत सक्रिय सामाजिक आधार था। यहाँ पर जो पिक्चर आप देख रहे होगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन जो अठारह सौ पचासी में हुआ था, उसके चित्र जो है यहाँ पर रखा गया है, दिया दिखाया गया है। तो आप देख सकते हो सारे व्यक्ति जो कहते हैं भारत के स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान दिए, उनको जो है यहाँ पर चित्रबद्ध किया गया है। और ये आपको यादगार के लिए रूप में काफ़ी महत्वपूर्ण तस्वीर है, जिन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो है स्थापना किया। इसका प्रभाव शिक्षित शहरी भारत तक ही सीमित था, क्योंकि कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुआ तो ये सिर्फ शिक्षित शहरी और भारत तक सीमित रहा। और इस संगठन का सबसे पहले ब्रिटिश सरकार से भारत की ओर से संवाद करना और उनकी शिकायत को आवाज़ देने जैसे सीमित उद्देश्य थे। यानी जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ तो इसका सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि भारत में जो आम लोगों के साथ दुराचार हो रहा है वो सारे बातों को जो है शिकायत के रूप में अंग्रेजों के समक्ष रखें और इसको सही सोल्यूशन निकालें। ये इस जो है संस्था का पहला उद्देश्य था। वास्तव में इस युग के नरम पंथियों द्वारा युग कहा गया है, क्योंकि इसका पता आप शीघ्र ही लगा पाएंगे कि आखिर इसमें नरमपंथी क्यों कहा गया है। अगला पॉइंट जो हमारे समक्ष आया है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का आरंभिक चरण। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है आरंभिक चरण क्या था और किस उद्देश्य से आगे वो बढ़ रहे थे, तो ये जानना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। कहते हैं इसके प्रथम बीस वर्षों के दौरान कांग्रेस ने नरम नरमी से अपनी मांगे रखी। यानी देखा जाए तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किसी प्रकार का हिंसा का सहारा नहीं लिया। इन्होंने बहुत नरम से अपने विचारों को अंग्रेज के समक्ष रखते थे। उन्होंने जो है विधानसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त कर लिया था, सेवाओं का भारतीकरण कर लिया था, सेना के खर्च में कमी हो गई थी, कृषकों के में बोझ में कमी आ गई थी, नागरिक अधिकारों की रक्षा की गई, न्यायपालिका का जो है कार्यपालिका से पृथक्करण हो गया और कसरतकार जो नियम में बदलाव हुई। इवन की भूमि से आय तथा नमक कर में भी कमी की गई और भारतीय उद्योग एवं हस्तशिल्प के विकास में मदद हेतु नीति भी अपनाई गई। लोगों के लिए कल्याणकारी कार्यक्रम लाने के लिए भी कहा गया, जो कि इनके बहुत ही महत्वपूर्ण मांगे थी उस समय। कांग्रेस ने सरकार के सामने अपनी मांग हमेशा आवेदन के रूप में रखी, यानी किसी प्रकार का हिंसा उस समय देखने को नहीं मिला। हमेशा आवेदन जो है बहुत ही ढंग से और रूल रेगुलेशन के साथ रखा गया, कानूनी नियमों में रहकर काम किया गया। और यही कारण था कि कांग्रेस के पहले के नेताओं को नरमपंथी कहा गया, क्योंकि ये सारे के सारे नरमपंथी विचारधारा के थे और वो हिंसा का सहारा नहीं लेना चाहते थे। और यह प्रयास भारत में अंग्रेजों की नीति एवं प्रशासन में कई सुधार, सुधार नहीं ला पाया, क्योंकि जो उनकी नरमपंथी नीति थी अंग्रेजों को कहते हैं जू तक भी नहीं लगा और उनके इन कार्य से किसी प्रकार का सुधार नहीं हो पाया। आरंभ में कांग्रेस के प्रति सहयोग अंग्रेजों की पुण्य मानसिकता थी, क्योंकि अंग्रेज उनकी सहायता करते थे और अंग्रेज की बातें जो थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस माना करती थी। लेकिन अठारह सौ सतासी के बाद यह मानसिकता बदलने लग गई, यानी धीरे-धीरे राष्ट्रीय कांग्रेस का भी मन जो था अंग्रेजों के पीछे हट गई और उनका मन उनसे उतर गया और उनमें मानसिकता में बदलाव, बदलाव आने लगी। वे नरमपंथी की मांग को पूरा नहीं करते थे तो कांग्रेस एकमात्र सफलता भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बिरानवे को लागू करना है। इसमें कुछ गैर कार्य सदस्यों को शामिल कर विधानसभा का विस्तार किया और भारतीय सिविल सेवा परीक्षा को भी भारत के लंदन के एक साथ आयोजित करने का समाधान पास किया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। धीरे-धीरे बहुत सारे नेता संवैधानिक प्रक्रिया में विश्वास खोने लगे और यहाँ तक कि कांग्रेस अपने लक्ष्य को पाने में असफल हो ग-, हो गई। यानी देखा जाए तो ये एक दौर थी जहाँ पर राष्ट्रीय कांग्रेस भी फेल हो गई। यानी कहते हैं जब उनकी बातों को नरमपंथी विचारधाराओं से नहीं माना तो ये फेल हो गई। किंतु राष्ट्रीय जागृति लाने एवं लोगों के मन में एक देश में संबंध होने का भाव लाने में सफल हुई। लेकिन इनका जो है सबसे बड़ी अचीवमेंट यही थी कि राष्ट्रीय जागृति लाने में लोगों के मन में एक देश के संबंध होने का भाव लाने में सफल रहे। उसने भा-, भारतीयों को बड़े राष्ट्रीय मुद्दे पर बातचीत करने के लिए एक मंच प्रदान किया जहां पर कोई भी अपना विचारधारा रख सकता था। सरकार की नीतियों की आलोचना करके इसमें इसने लोगों के राजनीतिक के बहुमूल्य प्रशिक्षण दिया और वो आक्रामक कदम बढ़ने की स्थिति में नहीं थे जो उनके सरकार से सीधे संघर्ष की स्थिति में ला देता था। सबसे बड़ा सफलता एक राष्ट्रीय आंदोलन की नींव रखने की थी, क्योंकि जब तक राष्ट्रीय आंदोलन की नींव नहीं रखी जाएगी भारत आज़ाद नहीं हो सकेगा।
अंग्रेज जो कि पहले नरमपंथी की मदद करते थे, शीघ्र ही यह अनुभव करने लग गए कि यह आंदोलन एक राष्ट्रीय शक्ति के रूप में बदल सकता है, जो उन्हें देश से बाहर कर देगी। इससे उनकी मानसिकता पूरी तरह बदल गई। उन्होंने शिक्षा को नियंत्रित करने और प्रेस को कुचलने के लिए कड़े नियम पारित भी किए। यानी देखा जाए तो उन्होंने शिक्षा को नियंत्रित किया और प्रेस को कुचलने, कुचल दिया गया। और ये सब कांग्रेसों के द्वारा हुआ, क्योंकि उनका ये विचार था कि अगर ऐसे विचारधारा रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट जो है अंग्रेजी सरकार उनको रहने नहीं देगा और उनको देश से बाहर कर देगा। और उस समय अंग्रेज़ों का राज थी, वो जो मर्जी कर सकते थे, तो इसलिए जो है कांग्रेस डर गई और उन्होंने शिक्षा को नियंत्रित किया और प्रेस को चलने के लिए कड़े नियम पारित कर दिया। कांग्रेसी नेता को शांत रखने के लिए कुछ छूट भी दी गई। ब्रिटिश वायरलेस लॉर्ड कर्जन भारत में राष्ट्रवाद को दबाने के लिए जो प्रयासरत थी। यानी देखा जाए तो लॉर्ड कर्जन ने राष्ट्रवाद को दबाने के लिए हर संभव कोशिश किया और कर्जन एक कट्टर समाज, साम्राज्यवादी था और अंग्रेजों के अन्य लोगों की तुलना में बेहतर होने में विश्वास रखता था। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध लोगों को जो है उत्तेजित करने का अपराध बनकर उसने अठारह सौ अंठानवे में एक नियम पारित किया। उसने भारतीय विश्वविद्यालयों के कड़े नियम आरोपित कर 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया, जिन्हें आप आगे पढ़ोगे। और अगला टॉपिक जो हमारा रहेगा, बंगाल का विभाजन, जो 1905 में की गई थी। तो अगला टॉपिक और भी महत्वपूर्ण है, आप बने रहे Tripan study centre के साथ। अगर आप Tripan study centre का हेल्प करना चाहते हो, मदद करना चाहते हो, तो ये वीडियो जितना हो सके शेयर करना है, जो दूसरे बच्चे तक भी पहुंच सके और वो भी इस वीडियो से लाभान्वित हो सके और राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में जान सके, समझ सके। कहते हैं हर चीज़ के बारे में जानना हर एक व्यक्ति का कर्तव्य है और ये तभी संभव हो सकता है जब आप भी कार्यरत रहोगे। और कार्यरत होने के लिए शेयरिंग करना चाहिए और जितना हो सके शेयर कीजिए। और शेयर के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक कॉपी करना है और व्हाट्सएप एड्रेस पर लगा देना है। और पहली बार वीडियो देख रहे थे, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो आपको पता है चैनल बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर एट्थ से लेकर एम ए तक बच्चों के लिए हर एक सब्जेक्ट, हर एक सिलेबस, हर एक चैप्टर यहाँ उपलब्ध है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो अगर सोच रहे हो तो सोचो नहीं, सब्सक्राइब करो। और सब्सक्राइब करने के लिए जो रेड बटन आपको दिख रहा है उसको दबा दीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा और आप Tripan study centre को जो है अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए।